नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका terrace गार्डन चैनल पर। तो दोस्तों, हमारे गार्डन में बहुत सारे पौधे लगे हुए होते हैं, जिनमें से कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो गर्मियों में फ्लावर देते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो कि विंटर सीज़न में फ्लावर देते हैं। और साथ ही साथ कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो हमारे गार्डन में पूरा साल ही फ्लावरिंग करते रहते हैं। तो दोस्तों, आज ऐसे ही कुछ पौधों के बारे में हम बातें करेंगे जो कि हमारे गार्डन में पूरा साल ही फ्लावरिंग करते रहते हैं और उन फूलों के पौधों के होते हुए हमारे गार्डन में कभी भी फूलों की कमी नहीं रहती है। मतलब कोई भी दिन ऐसा नहीं जाता कि हमारे गार्डन में फ्लावर ना खिले हों। तो दोस्तों, उनमें से हमारा पहला प्लांट जो है गुलाब का प्लांट है। तो इसमें से आप चाहे हाइब्रिड वैरायटी ले लें, चाहे देसी वैरायटी ले लें। तो गुलाब का प्लांट ऐसा प्लांट है जो साल में पूरे बारह महीने फ्लावरिंग करता है और इसमें जो है कई वैरायटी आती हैं, देसी है, टाइगर गुलाब है, इंग्लिश गुलाब है और भी कई तरह के जो है वैरायटी आती हैं। और दोस्तों, अगला प्लांट हमारा जो है हिबिस्कस का प्लांट है और इसमें हम कर रहे हैं देसी हिबिस्कस की बात। तो जो है देसी हिबिस्कस में पूरा साल ही फ्लावर आते हैं, चाहे पिंक कलर का ले लें, चाहे क्रीम कलर का ले लें, चाहे रेड कलर का ले लें। और देसी हिबिस्कस बहुत ही सुंदर परमानेंट प्लांट होता है और पूरे साल ही इसमें फ्लावरिंग आती रहती है और कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाता है। तो वैसे तो हमारे पास हाइब्रिड हिबिस्कस भी लगे हुए होते हैं, लेकिन हाइब्रिड हिबिस्कस में पूरा साल फ्लावर नहीं आते हैं। गर्मियों में इसमें आते हैं, बहुत कम आते हैं, लेकिन सर्दियों में इसमें काफ़ी अच्छे फ्लावर आते हैं। और दोस्तों, ऐसा ही अगला प्लांट है हमारा, ये है हमारा मधुकामिनी, या फिर आप इसको टगर भी बोल सकते हैं, मधुकामिनी नहीं, ये है टगर या चांदनी, मिनी चांदनी। तो इस वाले प्लांट में भी पूरा साल ही फ्लावर आते हैं। तो दोस्तों, इसमें भी जैसे कई वैरायटी आती हैं, जैसे इसमें एक डबल पैटर्न आता है, ये सिंगल पैटर्न है, और इसमें लार्ज वैरायटी, डॉफ वैरायटी और मीडियम वैरायटी, तीन तरह की है हमारे पास। तो इसमें पूरा साल ही फ्लावर आते रहते हैं। वैसे तो इसमें गर्मियों में फ्लावर आते हैं, लेकिन सर्दियों में भी इसमें फ्लावरिंग होती रहती है। ले थोड़ा ये कम फ्लावर आते हैं जो है गर्मियों के बजाय। और दोस्तों, ऐसा ही अगला प्लांट हमारा कनेर का प्लांट है। तो कनेर के प्लांट में हम बात कर रहे हैं डॉफ वैरायटी की। तो डॉफ वैरायटी का कनेर अगर आप अपने गार्डन में लगा लेते हैं तो इसमें पूरा साल ही फ्लावरिंग होती रहती है। वैसे तो इसमें गर्मियों में फ्लावर आते हैं, लेकिन सर्दियों में भी इस प्लांट में फ्लावर आते हैं जो हमारे पास हाइब्रिड वैरायटी के होते हैं। तो देसी वैरायटी में तो क्या होता है कि उसमें तो गर्मियों में ही फ्लावरिंग होती है, लेकिन हाइब्रिड वैरायटी में पूरा साल ही फ्लावर आते रहते हैं। और दोस्तों, ऐसा ही अगला प्लांट हमारा गलाडिया का प्लांट है। तो आप देखें, इसमें भी ये पूरी गर्मियाँ हो गई और लास्ट ईयर से ही लास्ट ईयर सर्दियों से ही इसमें फ्लावर आ रहे हैं और साथ ही साथ इसमें ये सीड पॉड भी बनते रहते हैं, फ्लावर भी आते रहते हैं और नए प्लांट भी ग्रो होते रहते हैं। पूरा साल ही ये प्लांट चलता है, पूरा साल ही इसमें फ्लावरिंग होती रहती है। और दोस्तों, ऐसा ही अगला प्लांट हमारा जो है लांटाना का प्लांट है। तो अब इसमें ज़्यादा फ्लावर आ रहे हैं और जब ज़्यादा तेज़ गर्मियाँ थी तो थोड़े कम फ्लावर आ रहे थे, लेकिन इसमें भी पूरा साल ही फ्लावर आते रहते हैं। बहुत सुंदर परमानेंट प्लांट होता है और इसमें जो है एक जंगली वैरायटी भी आती है और ये हमारे पास इंग्लिश वैरायटी, डॉफ वैरायटी है। और दोस्तों, अगला प्लांट है हमारा बोगनविला का प्लांट। तो बोगनविला में पूरा साल ही फ्लावर आते हैं जो हाइब्रिड वैरायटी के प्लांट होते हैं। तो हाइब्रिड वैरायटी के प्लांट को ही हमें अपने जो है टेरिस के ऊपर पॉट में लगाना चाहिए। वैसे तो आप देसी भी लगा सकते हैं, लेकिन देसी वैरायटी के पौधों का क्या होता है कि काफ़ी बड़े हो जाते हैं, तो उनके लिए ज़मीन में लगाना ही बढ़िया होता है। लेकिन हाइब्रिड वैरायटी के प्लांट छोटे-छोटे रहते हैं और पॉट में बहुत ही आसानी से चल जाते हैं। इसमें कई कलर के फ्लावर आते हैं, बहुत हार्डी प्लांट होता है और ये कम पानी में, कम देखभाल में बहुत ही आसानी से चल जाता है और पूरा साल ही फ्लावर करता रहता है। और दोस्तों, अगला प्लांट है हमारा मैरीगोल्ड का प्लांट। तो आपने देखा होगा कि मैरीगोल्ड में तो गर्मियाँ हों या सर्दियाँ हो, हमेशा ही फ्लावर आते रहते हैं। लेकिन क्या होता है कि कभी कम आते हैं, कभी थोड़े से ज़्यादा आते हैं, लेकिन मैरीगोल्ड में हमेशा फ्लावरिंग होती रहती है पूरे साल भर ही। इसका जो है विंटर सीजन का सीड अलग होता है और जो और समर सीज़न का सीड अलग होता है, लेकिन मैरीगोल्ड में पूरा साल ही फ्लावर आते रहते हैं। और दोस्तों, ऐसा ही प्लांट हमारा है सदाबहार का प्लांट। तो सदाबहार में पूरा साल ही फ्लावर आते हैं। तो यह इसमें हम बात कर रहे हैं देसी सदाबहार की। तो देसी सदाबहार में दो कलर आते हैं, एक तो ये कलर है और एक वाइट कलर आता है। तो दोस्तों, सीड से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है या फिर आप इसको कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। और अगर आपको अपने गार्डन में पूरा साल फ्लावर चाहिए तो सदाबहार के पौधे को अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। और अगला प्लांट हमारा है स्थल कमल का प्लांट। तो स्थल कमल जो है हिबिस्कस फैमिली का ही प्लांट होता है। इसमें हिबिस्कस के जैसी ही कलियाँ बनती हैं और पूरा साल हमारे गार्डन में फ्लावर करता रहता है। और इसको आप इस समय कटिंग से बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। परमानेंट प्लांट होता है और पूरा साल हमारे गार्डन में फ्लावर करता रहता है। और दोस्तों, ऐसा ही अगला प्लांट है हमारा ये कैनबेरी हिबिस्कस या can of hibiscus. तो अभी इसको हमने जो है 10 से 15 दिन पहले ही कटिंग से ग्रो किया था, तो इसमें फ्लावर आने भी शुरू हो गए, क्योंकि जब हमने कटिंग लगाई थी तो इसमें कलियाँ आ रही थी। तो ये भी पूरा साल ही फ्लावर करता रहता है और कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाता है। और दोस्तों, ये टाइम कटिंग लगाने का बहुत ही बढ़िया चल रहा है। इस प्लांट की आप इस वक्त कटिंग लगा सकते हैं। और ऐसा ही अगला प्लांट हमारा जरबेरा का प्लांट है। तो जरबेरा का प्लांट भी एक तरह से परमानेंट प्लांट होता है, लेकिन इसकी गर्मियों में हमें ज़्यादा देखभाल करती, करनी पड़ती है, इसको धूप से बचाना पड़ता है और इसमें बहुत सुंदर सुंदर कई कलर के फ्लावर आते हैं। और दोस्तों, इसमें कई वैरायटी आती है और ये प्लांट पूरा साल ही फ्लावरिंग करता रहता है। वैसे तो इसमें विंटर सीजन में ज़्यादा फ्लावर आते हैं, लेकिन ये इसमें जो कई वैरायटी होती हैं, ये देसी वैरायटी है। देसी वैरायटी के जरबेरा में पूरा साल ही फ्लावर आते हैं। तो इसमें क्या होता है कि हाइट पे फ्लावर आते हैं। तो आप देखें इसकी जो ये स्टेम है कितनी बड़ी हो गई है और फिर ऊपर जाके इसमें फ्लावर आए हैं। तो इस पौधे को भी आप पूरे साल फ्लावर पाने के लिए अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। तो दोस्तों, वैसे तो काफ़ी सारे प्लांट होते हैं जो हमारे गार्डन में पूरा साल ही फ्लावर देते रहते हैं, लेकिन फ़िलहाल जो हमारे पास लगे हुए हैं और जो हमें याद आए तो हमने आपके साथ शेयर कर दिए हैं।
और दोस्तों, ये सुंदर से फ्लावर आज हमारे गार्डन में खिले हैं। ये तो कल खिला था और ये आज खिला है। आप देखें कितना सुंदर कलर है, पिंक और वाइट का कॉम्बिनेशन है। ये टाइगर गुलाब है और एक कली आ रही है और अब तो सभी गुलाब के पौधों में बहुत ही बढ़िया ग्रोथ हो रही है, बहुत ही सुंदर सुंदर कलियाँ आ रही हैं और फ्लावर भी आप देखें कितने सुंदर सुंदर खिल रहे हैं, चाहे हाइब्रिड वैरायटी में हो चाहे देसी वैरायटी में हो। तो दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं। नमस्ते जी, धन्यवाद।